बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। केंद्रीय सरकार ने टेलीफोन सेवाओं को गैर सरकारी क्षेत्र को सौंपने का निर्णय कर लिया है। भारत में पंजीकृत स्वदेशी और विदेशी कंपनियाँ नई नीति के तहत टेलीफोन सेवाओं का संचालन करेंगी। टेलीफोन सेवाओं के विस्तार और सुधार के लिए गैर सरकारी पूंजी निवेश को बढ़ावा दिया जाएगा। यह मानकर चला जा रहा है कि नई नीति से देश में टेलीफोन सेवाओं का व्यापक विस्तार हो सकेगा और इनकी आज जो खस्ता हालत है वह सुधर जाएगी। यह भी मानकर चला जा रहा है कि आगामी तीन वर्षों में मांग के साथ ही तत्काल टेलीफोन सुलभ कराना संभव हो जाएगा। इसमें कोई संदेह नहीं कि पिछले वर्षों में टेलीफोन सेवाओं की हालत बहुत ख़राब हो गई। आए दिन टेलीफोन ख़राब होते रहते हैं और शिकायतों की उचित सुनवाई नहीं होती। कई लोगों के टेलीफोन तो महीनों तक ख़राब पड़े रहते हैं। पिछले दिनों उपभोक्ता मंचों की अदालत से भी टेलीफोन विभाग के खिलाफ कई फैसले हुए हैं जो इनकी कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। कई बार तो उपभोक्ता को यह महसूस होने लगता है कि टेलीफोन उसके लिए सुविधा न होकर सरदर्द हो गया है। केंद्रीय सरकार पिछले कई वर्षों से टेलीफोन सेवा के निजीकरण के प्रश्न पर विचार कर रही है, लेकिन इस मामले में अंतिम निर्णय नहीं लिया जा सका। पिछले कुछ महीनों में तो नीति संबंधी कुछ दस्तावेज़ कई मंत्रिमंडल के सम्मुख पेश हुए, लेकिन उन्हें अंतिम रूप नहीं दिया जा सका। लेकिन इस बार नई नीति के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। टेलीफोन व्यवस्था के गैर सरकारीकरण में मुख्य बाधा कर्मचारी संगठनों का विरोध रहा है। दिलचस्प बात यह है कि <clears throat> कर्मचारियों के संगठन अपने सदस्यों के हितों की रक्षा की बात तो करते हैं, लेकिन उपभोक्ताओं के हितों की ओर ध्यान नहीं देते। टेलीफोन सेवाओं में सुधार के अपने दायित्व का निष्ठापूर्वक निर्वहन नहीं करते। नई नीति के तहत टेलीफोन सेवाओं के संचालन के काम में विदेशी पूंजी निवेश पर भी प्रतिबंध नहीं होगा। भारत में पंजीकृत देसी विदेशी दोनों कंपनियाँ काम कर सकेंगी। टेलीफोन सेवाओं के संचालन जैसे काम को विदेशी कंपनियों को सौंपने के कुछ खतरे भी हो सकते हैं, जिनके प्रति सतर्क रहना वांछनीय होगा, क्योंकि इस सेवा से देश की सुरक्षा और राष्ट्र हित में कुछ मुद्दों पर गोपनीयता बनाए रखने का प्रश्न भी जुड़ा हुआ है। टेलीफोन सेवाओं के संचालन के लिए विदेशी पूंजी निवेश की अनुमति तो दी जा सकती है, लेकिन उसकी कोई ना कोई उचित सीमा तो निर्धारित करनी होगी। इसके अलावा यह भी स्पष्ट किया जाना आवश्यक है कि इन सेवाओं के नियमन की क्या व्यवस्था होगी और उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा की क्या गारंटी होगी। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि टेलीफोन विभाग के भारी भरकम अमले को कहाँ खपाया जाएगा। यदि टेलीफोन सेवाओं के गैर सरकारीकरण से इस खस्ताहाल सेवा के विस्तार और सुधार में मदद मिलती है तो <clears throat> निश्चय ही यह कदम स्वागत योग्य होगा। संचार मंत्री ने कहा है कि इस नीति से उपभोक्ताओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सेवाएँ उचित शुल्क पर प्रदान करना संभव हो जाएगा। सुखराम का कहना है कि टेलीफोन सेवाओं के वर्तमान शुल्कों शुल्कों को बढ़ाया न जाए, लेकिन प्रश्न यह है कि इन सेवाओं के गैर सरकारीकरण के बाद शुल्कों का निर्धारण सरकार के हाथ में नहीं रह जाएगा और अपने पूंजी निवेश पर उचित मुनाफा चाहने वाली कंपनियाँ सस्ती दरों पर टेलीफोन उपलब्ध करा पाएँगी। धन्यवाद।